हाय फ्रेंड्स, आज हम Angiokeratoma के बारे में डिस्कस करेंगे। ये Angiokeratoma क्या होता है और इसका ट्रीटमेंट कैसे होता है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं टॉपिक। जैसे आप फोटो में देख रहे हैं, ऐसा छोटा-छोटा ब्लू और ब्लैक कलर का छोटा-छोटा पाप्यूल यानी skin में अगर दाना रहता है किसी का, तो ये Angiokeratoma हो सकता है। तो ये Angiokeratoma क्या होता है? एंजियो एक्चुअली एक ब्लड वेसल का छोटा-छोटा ट्यूमर रहता है या ग्रोथ रहता है। तो हमारा skin में जो सुपरफिशियल ब्लड वेसल्स होते हैं, तो वहाँ पे कभी-कभार ये बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने लगता है और वहाँ पे ब्लड ज़्यादा जम जाने लगता है, तो इसको Angiokeratoma बोलते हैं। ये एग्जैक्टली क्यों होता है किसी को नहीं पता है, लेकिन कुछ-कुछ केसेस में जेनेटिक है, यानी किसी का अगर घर में है तो उसके बच्चे लोग का होने का चांसेस है। और एक हाइपोथेसिस है जिसमें बोला गया है जिससे ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है, blood pressure actually arterial pressure को बोलते हैं, तो वैसे ही अगर किसी का वेनस प्रेशर ज़्यादा होता है तो वहाँ पे ये छोटा-छोटा Angiokeratoma होने का चांसेस है। ये Angiokeratoma बहुत कॉमन है, यानी बहुत लोगों में पाया जाता है। तो ये नॉर्मली चार टाइप का होता है। फर्स्ट होता है Angiokeratoma डिफ्यूजम कॉर्पोरिस, जिसको हम फैब्री डिजीज भी बोलते हैं। ये बहुत रेयर है, बचपन में पाया जाता है। और इसमें क्या होता है, बच्चों का बॉडी में ऐसा छोटा-छोटा Angiokeratoma बहुत सारा भर्ती रहता है। इसके साथ-साथ बच्चे का बुखार होता है, एक्सट्रीमिटी यानी हाथ पैर में दर्द होने लगता है और पेट में, एब्डोमेन में भी पेन होने लगता है। ये डिजीज अगर बच्चे को है तो बच्चा हमेशा सिक रहता है, यानी हमेशा उसका तबीयत खराब होने लगता है। और ऐसे बच्चे बहुत ज़्यादा दिन तक नहीं रहते हैं, यानी जिंदा नहीं रहते हैं। 40-50 साल मैक्सिमम इतना दिन ही जिंदा रहते हैं, उसके बाद वो डेथ कर जाते हैं। ये फैब्री डिजीज skin के साथ साथ बॉडी में भी अफेक्ट करता है और इसके बारे में हम डिटेल्स पे यहाँ पे चर्चा नहीं करेंगे। सेकंड जो है ये होता है Angiokeratoma ऑफ फोर्सी। ये वीडियो में हम इस डिजीज के बारे में डिटेल्स में चर्चा करेंगे। तो इसमें क्या होता है, जैसे आप फोटो में देख रहे हैं, ऐसे scrotum में यानी अंडकोश में छोटा-छोटा दाना-दाना ये पाप्यूल रहता है और कभी-कभार अगर गलती से नाखून लग जाता है, खुजली होने लगता है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगता है और ये ब्लीडिंग जल्दी बंद नहीं होता है। इसमें ज़्यादा पेन नहीं होता है, खुजली भी नहीं होता है, लेकिन ये ब्लीडिंग ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जिसका ये Angiokeratoma है। जैसे मेल लोग में scrotum में होता है यानी अंडकोश में होता है, तो फीमेल लोग में वल्वा यानी वजाइना के आसपास भी ये Angiokeratoma रहता है। ये Angiokeratoma जिसको है, इसके साथ साथ उसका वेरिकोज वेन यानी पैर का जो वेन है मोटा हो सकता है, इंग्विनल हर्निया हो सकता है और कभी-कभार वेरिकोसील होता है। तो इसीलिए बोला जाता है जिन लोगों का वेनस प्रेशर ज़्यादा है उनको ये Angiokeratoma होता है। फीमेल पेशेंट में ये नॉर्मली प्रेगनेंसी के बाद शुरू होता है, जब वेनस प्रेशर बॉडी में ज़्यादा रहता है। नहीं तो अगर कोई female patient oral contraceptive pill खाते हैं उसके बाद ये बीमारी ज़्यादातर शुरू होता है। तो ये जो Angiokeratoma फोर्डिस होता है, ये नॉर्मली मिड लाइफ यानी यंग अडल्ट्स में शुरू होता है, बचपन में नहीं शुरू होता है, तीस चालीस या बीस तीस के उम्र के बाद ही शुरू होता है। थर्ड वेराइटी होता है सॉलिटरी Angiokeratoma और पैपुलर Angiokeratoma. सॉलिटरी जिसे बोलते हैं कि सिंगल यानी एक रहता है, यानी ज़्यादातर केसेस में एक ही रहता है, लेकिन कभी कभार ये मल्टीपल हो सकता है, यानी बहुत सारा भी रह सकता है। और ये पैर में ज़्यादातर शुरू होता है और थोड़ा बड़ा साइज को होता है। इसका जो साइज होता है point five centimetre to one centimetre तक हो सकता है। कहीं पे अगर खरोच लग जाता है, खुजली होने लगता है, कहीं पे अगर चोट लग जाता है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगता है और जल्दी ब्लीडिंग नहीं रुकता है। जो फोर्थ वेराइटी होता है इसको बोलते हैं Angiokeratoma ऑफ मिबेली। तो इसमें क्या होता है, आपका हाथ के ये जगह में, नहीं तो बटक में यानी पीछे में मल्टीपल बहुत ज़्यादा नंबर का छोटा छोटा Angiokeratoma देखने को मिलता है। और ये लड़की लोग में ज़्यादा होता है, और जहाँ पे ज़्यादा ठंडा होता है, जहाँ पे ठंडा लगता है ज़्यादा, उस वहाँ पे ये ज़्यादा केसेस देखने को मिलता है। तो ये हो गया चार वेराइटी का Angiokeratoma. और एक वेराइटी है Angiokeratoma सर्कमस्क्रिप्टम, इसके बारे में हम यहाँ पे चर्चा नहीं करेंगे। तो वैसे बहुत टाइप का होता है, लेकिन ये जो स्पेसिफिकली जो वीडियो हमने जैसे बोला कि Angiokeratoma फोर्डिस के बारे में है और उसके बारे में हमने आपको बता दिया है। तो चलिए जानते हैं इसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं। डायग्नोसिस ये क्लिनिकल है, यानी देखने के बाद आपको भी पता चल सकता है कि ये Angiokeratoma है, लेकिन कभी-कभार कुछ-कुछ केसेस में डाउट होता है तो उस केसेस में छोटा-मोटा बायोप्सी करने की जरूरत हो सकता है, लेकिन जो डर्मेटोलॉजिस्ट है वो देख के पता कर सकते हैं कि ये Angiokeratoma है। तो लास्ट में चलिए जानते हैं इसका ट्रीटमेंट के बारे में। इसका कोई खाने का दवाई से या लगाने का दवाई से ठीक नहीं होता है, तो इसीलिए इसका सर्जिकल मैनेजमेंट ही इम्पोर्टेंट है, यानी सर्जरी से ठीक होता है। तो क्या क्या ट्रीटमेंट अवेलेबल है, तो इसका मेडिसिन से कोई इलाज नहीं होता है, इसलिए इसको सर्जरी या कुछ इंटरवेंशन से ठीक किया जा सकता है। तो फर्स्ट ट्रीटमेंट क्या होता है, इधर कोई सर्जरी से इसका काट दिया जाए, अगर बड़ा है तो सॉलिटरी इसको सर्जन इसको काट देते हैं, नहीं तो अगर छोटा छोटा है, जब डर्मेटोलॉजिस्ट के पास ये कोई पेशेंट हमारे पास आते हैं तो हम उनका इलाज रेडियो फ्रिक्वेंसी कॉटरी मशीन होता है वैसे करते हैं, नहीं तो लेजर से भी इस ब्लड वेसल को, ये छोटा छोटा Angiokeratoma को ठीक किया जा सकता है। Angiokeratoma कभी अपने आप ठीक नहीं होता है, इसलिए इसका इलाज ही करना जरूरी है। ये एसिम्टोमेटिक है, यानी इसमें कोई ना पेन होता है, ना खुजली होता है, ना कोई तकलीफ होता है, इसलिए अगर कोई कॉस्मेटिक प्रॉब्लम के वजह से आता है तो उसका इलाज हम करते हैं, नहीं तो इसका इलाज अगर नहीं भी करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, इससे कोई कैंसर भी होने का चांसेस नहीं रहता है। लेकिन एक बड़ा प्रॉब्लम है कि कहीं पे अगर छोटा सा चोट लग जाता है तो बहुत ज़्यादा खून निकलता है और जल्दी ये ब्लीडिंग बंद नहीं होता है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक Angiokeratoma के बारे में। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और आपको आज कुछ नया सीखने को मिला है। अगर आपको ऐसा टॉपिक अच्छा लगता है तो मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, किसी को अगर ऐसा प्रॉब्लम है उसको ये वीडियो शेयर करिए। थैंक यू, नमस्कार। तो फिर मिलेंगे कोई दूसरा टॉपिक के साथ। नमस्ते, स्टे हेल्दी, स्टे सेफ।